बाई stranger thing के बारे में जितना जादा सोचो उतनी जादा theories हमरे सामने निकल कर आ जाती हैं अब ऐसे तो दोस्तो बहुत सारी theories हैं जिन पर हमको आपसे बात करनी हैं लेकिन दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं कि यह आखिरकार वैकना ने सिर्फ नैंसी को ही अपनी back story क्यों सुनाई क्योंकि अर देखा जाए तो बहुत सारे character अल्रेडी थे जिनको कहानी बैकना सुना सकता था लेकिन सिर्फ नैंसी को ही क्यों चुना उसने लेकिन यह वीडियो में अपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके भाई चैनल को सब्सक्राइब कर ली क्योंकि और movie cinema से related बहुत सारा content हम आपको है provide करवाते रहते हैं वेकिन अपने victims को mind की दिरू कंट्रोल करता था जो कि traumatic experience पर based होते थे जो कि Demo Gorgon से कहीं जादा अलग था और दोस्तों पर problem तो तफ सबसे बड़ी खड़ी होती है जब यहाँ पर हमको 11 नहीं दिखती पूरी गैंग के साथ क्योंकि unfortunately वो California में है अब दोस्तों इनी सब की जोकी चलते हुए यहाँ पर इस शेहर में मडर्स बहुत ज़ादा बढ़ रहे थे और यहाँ पर दोस्तों नैंसी को यह पता लगाना था कि आखिर कारी सब हो केसा रहा है थोड़ी बहुत दोस्तों और चानमीन कर लेने के बाद यहाँ पर उसको विक्टर क्रील के घर के और विक्टर क्रील के बारे में पता चलता है और किस तरह इस केस दोस्तों है पर विक्टर क्रील ने अपनी ही फैमिली को मार दिया गया था इस बारे में पता करती है हमारी नैंसी जाता कि दोस्तों Hawkins में जो Mudders के केस हो रहे थे बहुत हक तक सिमिलर थे 1950 में हुए Mudders से अब दोस्तों हम आपसे Stranger Things सीजन 4 के बारे में बात करें तो यह पर Nancy Chrissy का केस सॉल्व करने के चकर में है कि आखिरकार उसकी death इतने बुरे तरीके से हुई तो हुई कैसे वहीं दोस्तों इतनी ही investigation करने के बाद उसे Victor Krill के बारे में पता चलता है और Victor Krill से मिलने के बाद वहाँ पर उसे ये भी पता चलता है कि अबर Victor Krill निर्दोष था जो कुछ भी वहाँ पर किया गया था वो उसकी बेटे Henry Krill दोआरा किया गया अब वहीं दोस्तों Eddie के पीछे Jason की पूरी की पूरी गैंग बड़ी होई थी और वहीं Eddie का पीछे करने के दोरान यहाँ पर वैकना उसके एक friend को possessed कर लेता है और वहीं पर एक gate बन जाता है अब वहीं उसी जगे पर Steve, Nancy, Robin और Eddie जाते है तो हैंपर Steve को upside down world का gate अपनी तरफ कीछ लेता है वहीं उसके पीछे Nancy भी जाती है और इनी सब के देखा देखी Robin और Eddie भी यहाँ पर चले जाते है तो जैसा कि दोस्तों आप चानते हैं कि किसी की death भी वहीं हुई थी जहांपर Eddie रहता है तो officially दोस्तों हैंपर एक gate create हो गया था और अपर जिस वज़े से Nancy, Steve, Robin, Eddie चारों लोग फस चुके थे इन चारों को निकालने के लिए उस एक gate का सहरा लिया गया सारे लोग real world में आ गये सिवाए Nancy के क्योंकि हैंपर Nancy को possess कर लिया जाता है वैकना दौर और यहाँपर possess कर लेने के बाद उसकी पहली location होती है वही वाटटब जहाँपर उसकी best friend बार्बरा की मौथ होई थी और यहाँपर दोस्तों वैकना इसी guilt का use करते हुए Nancy को अपनी तरफ possess कर लेता है Traumatical experience के basis पे अब वही थोड़ा और आके बढ़ने के पाद Nancy उन इवेंट्स में चली जाती है जहाँपर वैकना ने अपना पहला काम चालू किया था यहाँपर नैंसी उस memory में चली जाती है यहाँपर कि Victor Krill के सन Henry Krill ने अपनी ही family को बहुत बुरे तरीके से मार दिया था अब वैकना ने अपनी पूरी दास्तान सिर्फ नैंसी को इसलिए सुनाई इसका पहला कारण हो सकता है कि सबसे ज़्यादा curious इस समय नैंसी ही थी और यहाँपर यह बात वैकना को पता थी और वहसी बाते दोस्तों आपर वैकना के बारे में अल्रेडी नैंसी ने पता कर ली थी न्यूस पेपर और थोड़े भूट इवेंट्स के बैसिस पे और तो और दोस्तों बीच में एक ऐसा सीन भी आता है और दोस्तों जब यह सीक्वेंस चलता है तो यहाँपर इलेवन और नैंसी के बीच में चलता है भाई दोस्तों 001 इलेवन को कहानी सुना रहा है और यहीं वैकना नैंसी को कहानी सुना रहा है अब इंदर सीक्वेंस का साथ चलना तो भाई मुझे समझ में नहीं आया है शायद ऐसा भी हो सकता है कि अबर नैंसी और 11 की death को reveal किया जा रहा हो और दूसरे इस बात के chance बहुत ज़्यादा higher है क्योंकि दूस्ता वेकना जब हमने victims को choose करता है तो अबर उनके उनके guilt के basis पे ही करता है और अब पिछले कई सीजन से बारबरा को बिल्कुल भी नहीं बताया गया और अंदर ही इंदर नैंसी को बारबरा के खतम हो जाने का guilt तो है ही तो भाई इसा हो सकता है कि हम पर नैंसी की death भी हो जाए और वही दोस्तो इससरे लेटर एक दूसरी थियोरी भी है शो के creators ने कभी भी नैंसी को as a hero कभी भी represent नहीं किया है इसलिए आपर दोस्तो ऐसा देख कर लगता है कि वेकना especially रूप से नैंसी को कहानी सुना रहा है और यार सच में बंदी ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है वेकना तक पहुँचने के लिए और वहीं वेकना भी नैंसी के efforts को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझता है और वो उसे वदाई भी देता है इस line के रूप में you are so close to truth अब वहीं दोस्तों नैंसी और स्टीव के बीच में दूरिया बहुत कम होती जा रही है ऐसा लगने लगा है कि वो पहले स्टीव और नैंसी जिस तरीके से रहते थे सीजन वन और सीजन टू के दोरान तो यहाँ पर वही चीज हमको देखने को मिलने वाली है लेकिन दोस्तों यहाँ पर नैंसी को यह बात भी पता है कि जब जब वो स्टीव को देखेगी तो उसको बारबरा की याद आने वाली है और शायद दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि यह नहीं सब चीजों के चलते हुए नैंसी स्टीव को एपसेट करने में डर रही हो हलाकि उस 11 का केस तो इस समय खतम हो चुका है उसके अंदर की जो दमेत यादाज थी यहाँ पर 11 ने उसको हटा कर बाहर फेक दिया है और यह पूरे शो के लिए एक बहुत बड़ा टर्णिंग पॉइंट भी हो सकता है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पूरे तरीके से 11 अफ्री हो चुकी है और अपने हाई पोटेंशल पर अपनी सुपरनेचरल पावर से लड़ भी सकती है वैकना से कि दोस्तों पर उसको किसी बात का गिल्ट नहीं है वैकना उसे किसी भी तरीके से पजस्स नहीं कर सकता है बागी हाँ आपके अकॉर्डिंग वैकना ने नैंसी को ही क्यों चुना पूरी स्टोरी सुनाने के लिए इस बात को आप आपके अकॉर्डिंग बताईए यकिन मानी दोस्तों आपकी थोरी और भी ज़्यादा इंडरस्टिंग लगती है बागे दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किया होना तो बिल्कुल भी नहीं जाना है चलिए गयर मलागातों की दोस्तों आगले ही एक इस दासू वीडियो में तब तक के लिए बाई